हेलो दोस्तों आपका मेरे चैनल पर बहुत बहुत श्रागत है आज मैंने बनाई है ये जहला ये मैंने बहुत ही आशान तरीके से बनाई है इसे बनाना बहुत ही आशान है इसमें ज्यादा टाइमी नहीं लगता बनाने में आप अपने डोर मैट के नापकी से बना सकती है ये मैंने बारे फंदों की बनाई है आप इसे आज फंदों की या दस फंदों की भी बना सकती है तो देखिए इधर की साथ से इसकी किनारी आती है और इधर की साथ से ये डोर मैट के साथ अटेच हो जाएगी देखो कितना लगेगा तो चलिए इसे बनाना स्टाइट करते हैं तो छोटा डोर मेट हो जाता है गोल वाला या चवकोर वाला तो आप उस पर किस तरीके से डिजान वाली जल्लर बना कर रखेंगे तो उसके लिए देखिए मैंने ये देखो ये एक कलर है इसमें और इसमें एक कलर है यान मैं इस तरीके से डवल गोले बना रहे हूं देखो ये आसमानी कलर की पट्टी है इसमें और इसमें नीली कलर की पट्टी है तो ये दोनों गोले मैं देखो एक एक इंची की कट करते हुए पट्टियां बना रहे हूं मैं आपको एक बार इसमें से भी बना कर दिखा देती हूं देखिये यह मेरे पास वाइट कलर की साढी थी और उसमें से भी देखो यह थोड़ी पतली है तो औरल से हम ज्ल Two गेड़ इंची की ड़ करेंगे देखो ज्ल Newर करेंगे और इसका भी एक गोला बना लेंगे इसी तरीके से लंभी-Lbaar अहां भी कट करेंगे हम देखोँ यह मैं गोले आपको इसलिए बना कर दिखा रही हो कि मैं चाहती हूं कि जो शुरू बाद से एज तक आप मेरी पूरी वीडियों देखें आप भी मेरी तरह जल्लर बना लें जल्लर हो या डोरमैट हो कुछ भी आप मेरी तरह बना लें तो तो देखिए बहुत आसानी से यह बन जाती है और बहुत सुन्दर लगते हैं बनने के बाद में भी अब इदर की साइट से हम पूरा इसे कट नहीं करेंगे क्योंकि हमें यह पूरा गोला एक ही बनाना है तो इदर की साइट से भी हम थोड़ी सी पट्टी देखो इस तरीके स कट करेंगे और ऐसे लंबी लंबी पट्टियां इस गोले को हम एक ही बना रहे है ना इसलिए इसे हम एक गोला बनाएंगे तो दोनों तरफ से हम ऐसे ही पट्टियां कट करते जाएंगे और लंबी लंबी चीड़े फारते जाएंगे देखो इदर की साइट से भी हम फिर स तो देखिए मैंने ये दो गोले बना लिए हैं अब मैं आपको जिजान बना के दिखाऊंगी उसके लिए हम सबसे पहले 12 फंदे डालेंगे इस जिजान को आप 8 फंदे से भी डाल सकती हैं 10 फंदे से भी डाल सकती है मगर मैं 12 फंदे से आपको डाल के दिखा रही हूँ देखिए इस तरीके से पहले हम 12 फंदे डालेंगे 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 11 और ये 12 मैंने इसमें 12 फंदे डाल लिए हैं एक कलर से डाले हुए है अब देखिए हम क्या करेंगे एक रो हम पहले बना लेंगे एक फंदा निकल गया उसमें से एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, तस, ग्यारा और ये 12 एक रो हम बनाएंगे पहले, देखिए, दो फंदे, तेन, पहले एक रो बना लेते हैं, फिर मैं आपको दिखाएंगे, तो देखिए मैंने सभी फंदों को ये बना लिया है, एक फंदा हम सीधा वाला लेंगे, लाश्ट वाला लेंगे, देखिए, ये मैंने सीधा लिया, एक रो लगने के बाद अब हम दूसरा कलर्ट चेंज करेंगे, तो इस सीधे वाले फंद को एक बार हमें बनाना होगा, यानि इस बाले कलर से फिर हम सीधा ही लेते जाएंगे देखिए यह मैंने दो फंदे कर लिए कलर चेंज करते हुए यह मैंने देखों दो फंदे बना लिए अब हम इसी से बनाएंगे पूरी सिलाई को वाइट कलर से आपके पास चाहे साड़ी हो यह मैंने साड़ी में से बना रही हूँ आपके पास डुपटे हों या जो बलाश आती हैं साड़ियों में उन्हें नहीं सिलवाती हैं वो हों या सर्दियों का मौसम चल रहा है उन भी मार्केट में बहुत ही आसानी से मिल जाती है उन से भी बना सकते हैं मैकरम से भी बना सकते हैं आप इस वाली जलर को कहीं किसी से भी बना सकते हैं देखिए ये बनने के बाद और डोर मेट के उपचुल लग जाए ये जलर बनकर तो बहुत सुन्दर लगता है डोर मेट तो यह जलर बहुत ही आशानी से भी बन जाती है देखिए अब क्या करेंगे हम यह मैंने अब हम क्या करेंगे इस वाले धागे को इसके उपर रखेंगे इसे हम पीछे की तरफ निकाल देंगे यानि उल्टी तरफ निकाल देंगे अब इन दोनों फंदों को हम इससे बनाएंगे अब ये वाला फंदा हम सीधा लेंगे ऐसे देखिए इस सीधे वाले फंदे को हम उतारेंगे अभी मैंने आपको कहा था कि एक बार बुनने के बाद फिर नहीं से बुनेंगे ये मैंने उतार लिया अब मैंने ये दो फंदे सी के लिए अब हम क्या करेंगे इसे हम उंगलियों के नीचे इधर की साथ में दबा लेंगे और इससे बनना शुरू कर देंगे कि देखो कितनी आशानी से कितनी जल्दी यह जल्लार बन जाती है और आप इसे दो कलर से भी बना सकते हैं चार कलर से भी बना सकते हैं दस कलर से भी बना सकते हैं यानि एक एक डिबबा एक एक कलर का भी इसमें बना सकते हैं इसमें जो भी आपके पास कपड़े हो यानि सूट बगेरा हो डुपट्टा हो कुश्वी हो आप इस तरीके से लम्मी लम्मी पट्टिया कट करने के बाद ऐसे इसमें अटेच्च कर सकते हैं और बना सकते हैं अपनी जलर अब हम क्या करेंगे अभी मैंने आपको बताया था इसे हम इसके उपर रखेंगे इसे हम पीछे की तरफ निकाल देंगे इस अंटे को लगाना ना भूलना आपकी जलर बहुत अच्छी आएगी और बहुत सुन्दर लगेगी देखिए ये वाला फंदा हम सीधा लेंगे यानि ये देखिए इससे क्या होगा हमारी किनारी बह बतार लेती हैं और फिर से बनाना शुरू करते हैं अब की बार हमारे चार फंदे थे अब इन्हें हम 6 पंदे करेंगे यानि 6 धागे इसी से बनाएंगे अब हम वाइट कलर लगाएंगे और इस वाली इसी तरीके से अपनी यानि एक कली बनाके कंप्लीट कर लेते हैं फिर मैं आपको दिखाती हों ऐसे ही तो देखिये मैंने यह दोनों फंडे इस तरीके से दो दो भाट करर के इस टरीके से लेते हुए पूरे एक कली बना ली है, देखो, आपको दिख रही होगी, इधर की साट से भी हम ऐसे ही पूरी कली बना लेते हैं, फिर मैं आपको बताती हूँ, देखिए, इस तरह की से, इस वाले हंदे को हम सीधा लेंगे, ऐसे, अब क्या करेंगे, यह एक कली मेरी बन के तयार हो गई ही, अब हम फिर से सभी फन्दों को, एक बार फिर से ऐसे, सभी फन्दों को हम, वाइट कलर के बनाएंगे, देखिए, देखिए, अब यहां पे, अगर आप 4-5 कलर से बनाना चाहते है, 10 कलर से, कई कलर से बनाना चाहती है, तो आप इसकी जगह पे, और दूसरा कलर लगा लें, फिर से ये वाली कली पूरी हो जाए तो तीसरा कलर लगा लें ऐसे ही कलर लगाते लगा शकती है आप तो अब हम इधर की साइट से फिर से बनाते हुए जाएंगे देखिए ऐसे ही अब हम सेम ऐसे ही बनाएंगे जैसे कि मैंने अभी आपको बनाकर दिखाई है ये वाली कली इस वाले फंदे को हम सीधा लेंगे ऐसे देखो सीधे लेने से फंदा क्या हुता है कि इस तरह की से हमारी किनारी सैट आती है इधर की साइट से हमें सेट नहीं करनी है क्योंकि ये डूर मैट के साथ अटेच होगी इसलिए तो देखो अब हम दो फंदे फिर से इस वाले कलर से बनाएंगे अब हम फिर से इस वाले कलर से बनाते जाएंगे तो ऐसे ही अपनी अप दो चार कली में आपको और बना लेती हूँ फिर बद दिखाती हूँ तो देखिए इसी तरीके से आप इसे अपने डूर मैट के नाप की बना सकते हैं इसी तरीके से बस इधर की साथ से हम नाप करेंगे क्योंकि इधर की साथ से देखो हमारी किनारी है अच्छे से बनके आ रही है देख रही होगी आपको देखो और इधर की साथ से हम क्या करे तो इस जलर को मैं आपको यहीं तक दिखा रही हो अगर आप इसे पूरा देखना चाहते हैं तो कमेंट करके मुझे जरूर बताएं अगर आप मेरे चैनल पर नीव है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि आपके लिए मैं निव निव वीडियो लाती करें सब्सक्राइब करें दोस्तों के साथ सेर करें अगली वीडियो के साथ मिलेगे तब तक लिए बाए